कब कसेगा सांसों के सौदागरों पर शिकंजा? एफआईआर के बीत गए 10 दिन, अभी तक गुनाहगारों से दूर है पुलिस। हजारीबाग मेडिकल कॉलेज अस्पताल, जो अब शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल के नाम से जाना जाने लगा है, इसमें ऑक्सीजन सिलेंडर व रेगुलेटर चोरी का मामला दर्ज हुए 10 दिन बीत गए हैं। 17 मई को सदर थाना में मामले से संबंधित प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। 10 दिनों के भीतर पुलिस का अनुसंधान किस दिशा में और कितना आगे बढ़ा है, इसकी जानकारी अब तक नहीं मिल पाई है। पुलिस अधिकारी इस मामले में शुरुआती दौर से लेकर अब तक एक ही बात बोल रहे हैं कि अनुसंधान का कार्य जारी है, जल्द ही इसका खुलासा हो जाएगा। अभी तक ऑक्सीजन सिलेंडर का सही आंकड़ा मेडिकल कॉलेज अस्पताल प्रबंधन ने उपलब्ध नहीं कराया है, जबकि मेडिकल कॉलेज अस्पताल के सुपरिटेंडेंट डॉक्टर विनोद का कहना है कि सिलेंडरों की गिनती सही तरीके से नहीं होने के कारण भ्रांतियां फैल गई थी। उनका कहना है कि सभी बड़े ऑक्सीजन सिलेंडर का रिकॉर्ड मिल गया है। आंकड़ों का सही तरीके से मिलान करने के बाद पता चला कि डी टाइप सिलेंडर की चोरी हुई ही नहीं, सिर्फ बी टाइप यानी छोटा ऑक्सीजन सिलेंडर व रेगुलेटर गायब है, जिसकी खोजबीन पुलिस कर रही है। इधर ऑक्सीजन सिलेंडर और रेगुलेटर चोरी होने से संबंधित दर्ज एफआईआर के बाद गठित एसआईटी की टीम अब पता लगा रही है कि छोटा ऑक्सीजन सिलेंडर की चोरी किन लोगों ने किया है। इधर जांच पड़ताल में जुटी पुलिस का कहना है कि अब तक मेडिकल कॉलेज प्रबंधन ने ऑक्सीजन सिलेंडरों का सही आंकड़ा नहीं दिया है, जिसके कारण पुलिस की जांच पूरी नहीं हो पाई है। पुलिस कोशिश में है कि जल्द से जल्द पूरे मामले का खुलासा कर दिया जाए। वहीं कई लोगों का कहना है कि मेडिकल कॉलेज अस्पताल में न सिर्फ ऑक्सीजन सिलेंडर व रेगुलेटर की चोरी हुई है, बल्कि रेमडेसिविर सहित अन्य जीवन रक्षक दवाइयों की भी कालाबाजारी हुई है। आम लोगों के लिए आई सरकारी तौर पर दवाइयां खुले बाजार में पहुंच गई। यही कारण है कि अस्पताल प्रबंधन जीवन रक्षक दवाइयों का स्टॉक पंजी नहीं दिखा रहा है। पुलिस इस मामले के खुलासे को लेकर हजारीबाग शहर के प्रत्येक नागरिक पुलिस की ओर टकटकी लगाकर देख रहे हैं कि आखिर वो कौन लोग हैं जो मरीजों के सांसों के सौदागर रहे और जिन्होंने न जाने कितनों की जान ले ली।